नमस्कार, Vision ISK News Today के इसंख में आप सभी का स्वागत है इसंख में हम आपके लिए लेकर आए हैं UPSC परीक्षा की दृष्टी से महत्वपूर्ण कुछ एहम खबरें इसंख के साथ मैं हूँ दिव्यसी आए सबसे पहले बात करते हैं इसंख की हेडलाइन्स के बारे में संचार और सूचना परद्योगी की पर संसदिय स्थाई समिती ने इंटरनेट शटडाउन का रिकॉर्ड नहीं रखने पर दूर संचार विभाग की आलोचना की ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 ने भारत की प्रत्यायन प्रणाली को पाँच वह स्थान दिया भारतिय अभू विज्यानिक सर्वेक्षन ने जम्मु कश्मीर में लीथियम के भंडार की खोज की पांचवी अंतराष्ट्रिय समुद्री संरक्षित शेत्र कॉंग्रेस कनाडा की वैंकूवर में संपन्न हुई भारतिय दूर संचार विनियामक प्राधिकरन ने एकिकृत लाइसेंस के तहत डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर प्राधिकार के आरंभ पर पर परामर्श पत्र जारी किया एक अध्यन के अनुसार हिमनत जील के तूटने से उत्पन बार से लगभग 3 मिलियन भारतियों को खत्रा है और आई अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं संचार और सूचना प्रध्योगी की पर संसदिय स्थाई समिती ने इंटरनेट शटडाउन का रिकॉर्ड न रखने पर दूर संचार विभाग की आलोचना की संचार और सूचना प्रद्यगी की पर संसधी एस्थाई समिती ने 2021 में दूर संचार सेवाओं या इंटरनेट का निलंबन तथा उसके प्रभाव शीरशक से एक रिपोर्ट जारी की थी समिती की नई रिपोर्ट इस पूर्व रिपोर्ट में की गई टिपणियों या सिफारिशों पर सरकार द्वारा की गई कार्रवाईयों को रिखांकित करती हैं इंटरनेट शटडाउन सरकार या सरकार की ओर से किसी संस्था द्वारा जान बूज कर ओनलाइन सूचना और संचार प्रणालियों तक पहुँच तथा इनके उपयोग को अवरुद्ध करने की कारवाई है वर्ष 2017 में दूर संचार सेवा अस्थाई निलंबन लोग आपात और लोग सुरक्षा नियमों को अधिसूचित किया गया था राजिसरकारे खानून और विवस्था बनाए रखने के लिए इनही नियमों के अंतरगत टेलिकॉम सेवाओं का निलंबन जिसमें की इंटरनेट सेवाओं को भी निलंबित करती हैं और आई अब बात करते हैं इस समिती के रिपोर्ट के बारे में इसमें ये टिपड़ी की गई है कि इंटरनेट शटडाउन के प्रभाव पर कोई अनुभव जन्ने अध्यान के बिना बार बार इसका सहारा लिया जा रहा है टेलिकॉम सेवाओं या इंटरनेट शटडाउन से संबंधित आधिकारिक रिकॉर्ड का रख रखाव नहीं किया जा रहा है इंटरनेट शटडाउन का आर्थविवस्था पर पढ़ने वाले प्रभाव का आकलन करने के लिए भी कोई अध्यान नहीं किया गया है समीक्षा समीति के केवल आधिकारिक सदस से ही टेलिकॉम सेवाओं के निलंबन के निरने की समीक्षा करते हैं और इसके अलावा सभी राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों ने इंटरनेट शटडाउन पर समीक्षा समीति का गठन नहीं किया है इसके लिए समिती नहीं सिफारिशें की हैं कि इंटरनेट शटडाउन का अर्थविवस्था पर प्रभाव और लोग आपात तथा लोग सुरक्षा के दौरान इसकी प्रभाव शीलता का आकलन करने के लिए एक गेहन अध्यन कराया जाना चाहिए। समिक्षा समिती की संरचना का विस्तार करके इसमें गैर सरकारी सदस्यों को भी शामिल किया जाना चाहिए। इंडेक्स दोहजार इकीस ने भारत की प्रत्याइन प्रणाली को पांचवा इस्थान प्रदान किया है। GQII प्रग्राम गुणवत्ता पून अवसंरचना पर अनुसंधान और डेटा के प्रसार की एक पहल है। ये जर्मनी में इस्थित फिजिकालिश, टेक्नीश, बुंडेसन, स्टाल्ट और जर्मनी की फेडरल मिनिस्ट्री फोर एकॉनमिक कॉपरेशन और डेवलेपमेंट बीमजेट द्वारा समर्थित पहल है। GQII 2021 में 184 देशों को उनके क्वालिटी इंफ्रस्ट्रक्चर के आधार पर रैंक प्रदान की गई है। विचारों को स्विकार किया जाता है। मुल्यांकन संस्थाओं की शमता और विश्वस्नियता को बनाने में मदद करती है। इसके अलावा विशेश रूप से स्वास्थे और सतत दिकास जैसे शेत्रों के लिए गुणवत्ता एवं विश्वस्नियता की नीव रखती है। भारतिय भूवेग्यानिक सर्वेक्षन ने जम्मु कश्मीर में लीथियम के भंडार की खोच की। पहली बार भारतिय भूवेग्यानिक सर्वेक्षन ने केंद्रशासत प्रदेश जम्मु कश्मीर के रियासी जिले के सलाल हैमाना शेत्र में लीथियम के भंडार होने का अनुमान लगाया। GSI के मुताबिक ये भंडार प्रारंभिक अन्वेशन चरण में है यानि ये जीत्री शेनी का है यहाँ 5.9 मिलियन टन लीथियम होने का अनुमान लगाया गया है लीथियम को सफेद सोना भी कहा जाता है आवर्द सारणी में ये सबसे पहला शार खनिज है ये एक अलोह धात कि ये तीन देश लीथियम ट्राइंगल कहलाते हैं लीथियम उत्पादन में आस्ट्रेलिया विश्व में सबसे आगे है और भारत ने करनाटक के मांडिया जिले के मार लागला अल्ला पटना शेत्र में मौजूद आगने चटानों में अपने प्रथम लीथियम भंडार की खूज की है लीथियम का महत तो इसलिए भी है क्योंकि ये रिचार्जबल बैटरी और उर्जा भंडारन समाधान का एक मुख्य घटक है लीथियम ऑक्साइड का उपयोग विशेश ग्लास और ग्लास सिरेमिक में किया जाता है उर्जा संक्रमन के लिए ये बहुत ही साथ ही नेट जीरो उत्सरजन की लक्षिकी प्राप्ती में लीथियम पर अत्यधिक निर्भरता होगी जीएसाई खान मंत्राले से संबध कारेले हैं जीएसाई की स्थापना 1851 में की गई थी इसे आरंभ में रेलवे के लिए कोईले की भंडार का पता लगाने के लिए ख्याल है कोलकाता में हैं देश भर में इसके छे शेत्रिय कारेले हैं ये भू वेग्यानिक गतिविधियों को संपन्न करने वाला भारत का वेग्यानिक संगठन है अगली खबर सूचना और प्राध्यकी की से संबंदित हैं भारतिय दूर संचार विनियामक प्राधिकरन ट्राई ने एकिकरित लाइसेंस के तहत डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर प्राधिकार के आरंभ पर परामर्श पत्र जारी किया ट्राई ने आर्थिक विकास में मजबूर डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर के महत्तो को रिखांकित किया है और ट्राई ने इसी संदर्व में एकिकरित लाइसेंस विवस्था के तहत डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर प परामर्ष पत्र जारी किया है एककरित लाइसेंस विवस्था सेवा आधारित प्राधिकार प्रदान करती हैं इस प्राधिकार के तहत भी कि लिए उप Nicolas प्रदानं करता है ये डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया, आयुश्मान भारत डिजिटल मिशन आधी के तहट अलग-अलग सरकारी यूजनाओं के कार्यान वेन में मदद करता है इससे पहले राष्ट्रिय डिजिटल संचार नीती में प्रोपेल इंडिया मिशन के तहट DCI पर बल दिया गया था इससे तटस्त तृतिय पक्ष संस्थाओं का गठन होगा और ये संस्थाएं निश्क्रिय और सक्रिय डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रेस्ट्रक्चर का निर्मान कर सकती हैं वर्तमान में infrastructure provider category आई निश्क्रिय इंफ्रेस्ट्रक्चर को प्रस्तुत करती हैं वहीं इसके विप्रीत सक्रिय इंफ्रेस्ट्रक्चर निर्मान की अनुमती केवल टेलिकॉम सेवा प्रदाताओं को ही है DCIP अपने infrastructure को केवल उनी संस्थाओं को पट्टे या किराय पर दे सकते हैं या फिर बेच सकते हैं जिने भारती टेलिग्राफ अधिनियम के तहत लाइसंस प्राप्त है DCIP के संभावित लाभों की बात करें तो ये सामाने और साजा करने योगे DCI एवं नेटवर्क संसाधनों में व्रिधी करेगा ये लागत में कमी करेगा निवेश आकरशित करेगा सेवा वितरन विवस्था को मजबूत करेगा वही निश्क्रिय इंफ्रेस्ट्रक्चर का मतलब भौतिक संरचनाओं से है जैसे कि टेलिकॉम टावर, फाइबर डिस्ट्रिबूशन हब आधी और सक्रिय इंफ्रेस्ट्रक्चर होते हैं एंटीना, बैक हॉल कनेक्टिविटी जैसे सक्रिय घटक आधी और अब बात करते हैं महासागर की, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रिथवी का लगभग 70 प्रतिशत हिस्सा महासागर हैं, तो ऐसे में महासागरों को संरख्षित करने के लिए पाचवी अंतराश्ट्री समुद्री संरख्षित शेत्र कॉंग्रेस कनाडा के वेंकूवर मे इंपक, इंपक 5 जो है वो एक वेश्विक मंच हैं, ये समुद्री संरख्षित शेत्रों से सम्मधित सूचना साजा करने, संरख्षन के लिए प्रेडित करने और आवश्यक कदम उठाने के लिए पेशेवर महासागर संरख्षकों और उच्छे स्तरिये पदाधिकारियों क एक साथ लाता है, इसका लक्षे 2030 तक 30% वेश्विक महासागरों का संरख्षन करना है, ये लक्षे 30-30 अभियान के तहत किया जाएगा, ये समर्थन करता है कुन्मिंग मॉंट्रियल वेश्विक जैविवित्ता फ्रेमवर्क का, हमारा सागर, हमारा भविश्य, हमारी जिम् एल्डर ने सोसाइटी तथा बिटिश कोलंबिया प्रांथ के साथ मिलकर संयुक्त रूप से किया था, समुद्री संरख्षित चेत्र महासागर का वो भाग होता है, जहां सरकार मानवी अगति विदियों पर रोक लगा देती है, वर्तमान में महासागरों का लगभग 7.65 प परियावासों और उनमें रहने वाले विवेद प्रकार के जीवों की ऐसे संरक्षित चेत्र रक्षा करते हैं, इसके अलावा समुद्री परेटन के लिए शेत्रों का निधारन करने और इस्थानी आर्थिक विकल्पों का विस्तार करने में मदद करते हैं, परेटन और पूने वाले जोखिम के बारे में, एक अध्यन के मताबिक हिमनद जील के तूटने से उत्पन बार से लगभग 3 मिलियन भारतियों को खत्रा है, ये ग्लेशियल लेक आउटबस फ्लड यानि की जी एल ओएफ के सबसे अधिक जोखिम वाले शेत्रों का पहला वैश्विक आ इन्हें ही मोड कहा जाता है, इनमें मलबे और बर्फ के ढेर जमा होते रहते हैं, जी एल ओएफ के कारण जलवायू परिवर्तन से बर्फ पिगलने लगती है और जल का प्रवाह बढ़ जाता है, इससे जल के दबाव में वृधी होने लगती है, या फिर जील की सीमाओं मे संरचनात्म कमजोरी आ जाती है भूकम्प या क्रायोसिजम यानि की ग्लेशियल क्रायोस्फियर की ग्यायर विवर्तनिक भूकम्प या परिघटना इसकी वज़े से भी ग्लेशियल लेक आउटबस फ्लर्ट की घटना घटित होती है वही चटान या बर्फ के विशाल खंड के भूस्खलन या हिमस्खलन भी जील ओएफ को जन्म देते हैं बर्फ के नीचे जुआला मुखी उदगार की वज़े से भी जील ओएफ की घटनाये देखी जाती है भारी वर्षा या बर्फ के पिगलने से हिमनद में जल का बड़े पैमाने पर विस्थापन होता है जील ओएफ की घटनाओं को रोकने के लिए राष्ट्रिया आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने कई दिशान अड़ेश दिये हैं जैसे कि खतरनाग जीलों की पहचान करके उनके मांचित्र तयार किये जाएं मौनसून के महीने के दौरान नई जीलों के निर्मान सहित जल निकायों में बदलाव का पता लगाने के लिए सिंथेटिक अपर्चर रडार इमेजरी का उपयोग किया जाए इसके अलावा उच्चु जोखिम वाले शेत्रों में निर्मान और विकास कारे को प्रतिबंधित किया जाना चाहिए साथी समवेदन शील शेत्रों में मजबूत पूर्व चेतावनी प्रणाली स्थापित की जानी चाहिए और आई अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्पूर्ण सुर्खियों के बारे में उच्च मूल्य रिण सूची बद्ध संस्थाओं के लिए गवर्नेंस मानदंड भारतिय प्रतिबूतियों और विनिमय बोर्ड ने एक HVDLE में संबंधित पक्षकार लेंदेन के लिए कॉर्परेट गवर्नेंस नियम प्रस्तावित किये हैं HVDLE उन कंपनियों को कहा जाता है जिनके पास कम से कम 500 करोड रुपे की सूची बद्ध गयर परिवर्तनी और रिण प्रतिबूतियां हैं जहां 90 प्रतिशत या इससे अधिक शेयर धारक संबंधित पक्षकार हैं वहां RPT यानि कि संबंधित पक्षकार लेंदेन को शेयर धारकों द्वारा अनुमोदन करने के लिए प्रस्तुत किया जाना चाहिए RPT मान दंडों को केवल सूची बद्ध गयर परिवर्तनी रिण प्रतिभूतियों वाले HVDLEs यानि कि High Value Debt Listed Entity पर ही लागू किया जाना चाहिए यदि 75 प्रतिशत या अधिक मुले के डिबेंचर धारकों की ओर से आपतिया प्राप्त होती है तो निदेशक मंडल को ये सुनशित करना चाहिए कि RPTs यानि कि संबंधित पक्षकार लेंदेन से संबंधित एजिंडा वापस ले लिया जाएगा अगला टॉपिक है इलेक्रिसिटी मार्केट रिपोर्ट दोहजार तेईस इस रिपोर्ट को अंतराष्ट्रे उजजा एजिंसी ने जारी किया है युक्रेन पर रूस के आक्रमंट से उतपन वैश्विक उर्जा संकट के दोरान 2022 में विश्व में विद्युत की मांग लचीली बनी रही थी आगामी तीन वर्षों में नवीकरणी और पर्मानु उर्जा की वैश्विक विद्युत आपूर्ती के विकास में सबसे प्रमुक भूमिका होगी नवीकरणी और पर्मानु उर्जा 90 प्रतिशत से अधिक अतिरिक्त उर्जा मांग को पूरा करेंगी भारत के समद्ध में इसमें ये निशकर्ष दिया गया है कि 2023 से 2025 के दौरान उर्जा मांग में प्रतिवर्ष औसतन लगभग 5.6 प्रतिशत की विर्धी होगी आयातिद गयस की कीमतों में व्रधी के कारण 2022 में गयस आधारित उत्पादन में 36 प्रतिशत की गिरावट आई थी इसके अलावा अधिकतर विद्यूत उत्पादन कोईला आधारित हैं इसके कारण 2025 तक इस से जुड़े CO2 सरजन में 2022 के इस तर से 8 प्रतिशत की वृधी हो की संभावना है ये व्रधी CO2 तीवरता में गिरावट के बावजूद होगी अगला टॉपिक है AIF यानि की Alternative Investment Fund वैकल्पिक निवेश कोश नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इंडी सीज ने निफ्टी बेंचमार्क्स के तहत सब केटेगरी इस तरके बेंचमार्क लॉँच किये हैं वैकल्पिक निवेश कोश का मतलब भारत में इस्थापित या फिर निगमित ऐसा कोई भी फंड है जो एक निजी रूप से जमान निवेश साधन है ये निवेश के लिए बड़े निवेशकों स सामाजिक रूप से विभार रिबानती है श्रेणी दो में इजी एक्विटी फंड्स या डेट फंड्स को शामिल किया जाता है इन फंड्स के लिए सरकार या कोई अन्य विनियामक निकाए कोई विशेश प्रोथसाहन या रियायत नहीं देता है श्रेणी तीन में हेज फं इसके अलावा ऐसे अन्य फंड्स भी शामिल हैं जो ओपन एंडिड हैं यानि जिनके लिए सरकार या किसी अन्य विनियामक निकाए द्वारा कोई विशेश प्रोथसाहन या रियायत नहीं दी जाती है अगला टॉपिक है फॉर्मूला ई रेस भारत में पहली बार टॉप टियर मोटर स्पोर्ट सीरीज फॉर्मूला ई रेस का आयोजन होगा इससे भारतिय मोटर स्पोर्ट को काफी बढ़ावा मिलेगा फॉर्मूला ई का मतलब इलेक्ट्रिक है इसमें रेसिंग कार पूरी तरह से बैटरी द्वारा संचालित होती हैं ये भविशे में इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने की दिशा में बदलाव पर केंद्रित हैं ये एक समय में एक रेस और एक शेहर की अवधारना पर अधार और एक हरित विशु को बढ़ावा देती हैं अगला टॉपिक है एलेसी वास्तविक नियंत्रन रेखा चीन ने एलेसी के पश्चिमी और पूर्वी सेक्टर में पीपूल्स लिबरेशन आर्मी की त्रेस तरिये तैनाती की है चीन के इस कदम का जवाब देने के लिए भारत के निकट तीन संयुक्त सशत्र ब्रिगेड्ज यानि सीएबीज को तैनात किया है इन सीएबीज की सहयता के लिए रिजर्व टुकडियों को तिबबत के आंतरिक शेत्रों जैसे की फरी जोंग, शिगातसे और लहासा में रखा गया है भारत और चीन के बीच इस्तित सीमा क को एलेसी कहा जाता है, ये 3488 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है, एलेसी लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्राखन, सिक्किम और अरुनाचल प्रदेश से हुकर गुजरती है, एलेसी पूरी तरह से सीमांकित नहीं है, उच्च भूभाग और सगन परियावास इस शेत्र क की मुख्य विशेशता हैं, नौड स्ट्रीम, एक नई रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि 2022 में नौड स्ट्रीम पाइपलाइनों को नश्ट करने का काम अमेरिका और नौर्वे ने किया था, नौड स्ट्रीम यूरोप में जलकी सतह के नीचे गैस पाइपलाइनों का एक नेटवर्क है, इस नेटवर्क का निर्मान बाल्टिक सागर के माध्यम से रूस से जर्मनी तक प्राकृतिक गैस की आपूर्ती करने के लिए किया जाता था, ये उत्तर पश्चिमी रूस के वाइबोर्ग से पुर्वत्तर जर्मनी के लुगमिन शहर के बीच इस्थित अगला टॉपिक है, मिशन अंतियोदय सर्वेक्षन 2022-23, ग्रामीन विकास और पंचायती राज मंत्राले ने मिशन अंतियोदय सर्वेक्षन जारी किया है, इसके साथ इसका पोर्टल तथा मोबाईल एप्लिकेशन भी लॉंच किया गया है, ग्रामीन विकास विभाग 2017-18 स सर्वेक्षन का आयोजन कर रहा है, इसका उद्देशि ग्रामीन शेत्रों में अलग-अलग विकास योजनाओं के परिणामों का आकलन करना है, ये सर्वेक्षन जन योजना अभियान के अनुरूप किया जाता है, सर्वेक्षन 2022 प्रशनावली में 21 शेत्रों को कवर करते और 216 डेटा बिंदूओं को शामिल किया गया है। क्वाओर एक नए अध्यन से ये पता चला है कि बोने ग्रह क्वाओर के चारो और वलय मौजूद है। और आईए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों की फिनलेंड इसकी राजधानी हेलसिंग की है। और तर फिनलेंड ने क्वांटम कंप्यूटिंग और परमानू प्रद्योगी की सहित कई अत्याधुनिक टक्नीकों में आपसी संबंधों का विस्तार करने की मंशा प्रकट की है। इसकी सीमा उत्तर में नौर्वे, पुर्व में रूस, दक्षिन में फिनलेंड की खाडी, दक्षिन पश्चिम में बोथनिया की खाडी और उत्तर पश्चिम में स्वीडन से लगती है। अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ तब तक अपने लक्षि के लिए ततपर रहिए। और अगर आपको हमारा कंटेट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानि विजन आईएस की पूरी टीम को दीजे इजासत। नमस्कार।